हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ट्राइडेंट लिमिटेड के बारे में। ट्राइडेंट में अगर सिनेरियो देखो तो फ्राइडे को आपको अपर सर्किट का सिलसिला देखने को मिला, यानी कि करीबन पाँच परसेंट का अपसाइड लगा। अब यहाँ पे इसके पीछे के कुछ रीजंस निकल के आ रहे हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू शेयर करने वाला हूँ। कुछ मेजर अपडेट्स हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी चाहिए अगर आप यहाँ पे ट्राइडेंट में पोजीशन बनाने वाले हो या फिर आपने ऑलरेडी इसमें इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। साथ के साथ मैंने कल रात में एक वीडियो अपलोड की थी जो कि यस बैंक के ऊपर थी और एक बहुत ही बड़ा धमाका यस बैंक में होते हुए नजर आया, यानी कि बहुत बड़ी डील जो काफ़ी टाइम से पेंडिंग थी वो वहाँ पर होती हुई नजर आई है। आप जाके देख सकते हो, आपको एक एक चीज़ की क्लैरिटी मिल जाएगी। और साथ के साथ आप Telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई हुई है, ताकि मंडे से जो भी मार्केट में हलचल होगी with in the market hours में अपडेट करता रहूँगा, उस अकॉर्डिंग आप अपनी पोजीशन बनाते रहेगा। अब सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे ट्राइडेंट के बारे में। ट्राइडेंट में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो फ्राइडे को पाँच परसेंट के आसपास का जो अपर सर्किट था वो देखने को मिला और यहाँ पे जो इसकी क्लोजिंग हुई है वो thirty nine point seven zero, यानी कि करीबन करीबन आपको चालीस के आसपास ये शेयर ट्रेड करते हुए नज़र आ रहा है। ये इसका यहाँ पे हाई अगर हम देखें तो thirty nine point seven five का था, लो इसने जो बनाया था वो था thirty eight point three five का, यानी कि अड़तीस रुपये पैंतीस पैसे का। तो डेफिनेटली एक अच्छा मूवमेंट के साथ यहाँ पे वीकली क्लोजिंग आपको नज़र आई है। अब अगर हम यहाँ पे बात करें तो पिछले एक महीने में आपको यहाँ पे जो सिनारियो देखने को मिला है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नहीं देखने को मिला, यानी कि करीबन साढ़े आठ परसेंट से भी ज़्यादा के नेगेटिव रिटर्न्स ट्राइडेंट ने बनाकर दिए हैं। तो डेफिनेटली अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ट्राइडेंट अभी इस स्टेज में है कि यहाँ से या तो एक बहुत तगड़े रिटर्न्स दिखा सकता है या फिर यहाँ से कुछ ऐसी सिचुएशन भी आ सकती है कि इसी प्राइस के आसपास ये मूव करते हुए नजर आए, यानी कि गिरावट के जो फर्दर चांसेस हैं वो बहुत कम हैं, ऐसा यहाँ पे दिखाई देता है। क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे पिछले कुछ महीनों से जो शेयर है वो इसी लेवल के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आया है। अगर हम यहाँ पे बात करें पिछले एक साल के बारे में तो एक सौ एक परसेंटेज से भी ज़्यादा के रिटर्न्स नज़र आते हैं। और एक टाइम पे तो अगर आप देखोगे जनवरी दो हज़ार बाईस में ये सिक्सटी फोर के लेवल को भी क्रॉस कर गया था और एक टाइम पे तो सत्तर का तो हाई पता ही है आपको, लेकिन जनवरी में ही आपको ये सिक्सटी फोर के आसपास ट्रेड करते हुए नज़र आता था। और आज छः सात महीने के बाद यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ट्राइडेंट में एक बड़ी गिरावट हो चुकी है। सत्रह जनवरी से लेके उनतीस जुलाई तक अगर आप देखो तो इकतालीस परसेंटेज से भी ज़्यादा की गिरावट इस पर्टिकुलर स्टॉक में हो गई है। यानी कि फर्दर अगर इसमें एक दो लोअर सर्किट लग जाते हैं तो ये शेयर अपने जो हाईएस्ट थे आधे दामों पे मिलेगा, यानी कि 50% के डिस्काउंट पर अवेलेबल होते हुए नज़र आने वाला है। तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे करेक्शन तो बहुत मेजर हो चुका है। अब फर्दर यहाँ से जो चांसेस हैं करेक्शन के वो कम है, क्योंकि मार्केट भी रिकवर कर रहा है। टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ का तो आपको सिनेरियो पता ही है, बूम पर यहाँ पे आने वाली है आने वाले कुछ ही महीनों के अंदर। तो इस वजह से जो पॉजिटिविटी के चांसेस ज़्यादा हैं in comparison to the negativity. कुछ की मैट्रिसेस के बारे में यहाँ पे अगर हम बात करें तो डेफिनेटली आप यहाँ पे देखोगे कि सेक्टर के पीई के कंपैरिजन से इसका जो पीई है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, करीबन 22 के आसपास नज़र आता है। और यहाँ पे ऐसा नहीं है कि केवल पीई कम है तो अच्छा होगा शेयर, ऐसा नहीं है, लेकिन इसमें जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छी है, यानी कि फाइनेंशियल्स इसके बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो रहे हैं, इस वजह से पीई को हम यहाँ पे अच्छा बता सकते हैं। साथ के साथ डिविडेंड यील्ड भी सेक्टर के कंपैरिजन में डबल है, यानी कि करीबन एक परसेंट की डिविडेंड यील्ड तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। पिछले कुछ क्वार्टर रिजल्ट से नहीं मिला है डिविडेंड, वो बात अलग है, क्योंकि कंपनी थोड़ा बहुत यहाँ पे अभी जो वॉलेटिलिटी दिखा रही है। हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेशन आ भी गई है एनालिस्ट की कि आप इसमें बाइंग कर सकते हो इस प्राइस पॉइंट पे, क्योंकि पोटेंशियल आप सभी को पता है। अब ये तो हो गया नॉर्मल डिस्कशन। अब ओवरऑल जो मेजर सिनेरियो हुआ, जो मेजर चेंज हुए हैं, उस पर मैं आपको लेके चलता हूँ। शेयर होल्डिंग पैटर्न, यानी कि ट्राइडेंट का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है ड्रास्टिकली चेंज होते हुए नजर आ रहा है। आप यहाँ पे देख पाओगे करीबन 73% के आसपास प्रमोटर्स ने होल्डिंग बनाई हुई, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात होती है एक ऐसी कंपनी के लिए जो कि ग्रोइंग फेज में है, कि प्रमोटर्स ने बहुत अच्छा खासा यहाँ पे अपना सिनेरियो बना रखा है। अब जैसे यहाँ पे आप देखोगे तो म्यूचुअल फंड की होल्डिंग 0.04 परसेंटेज है। अब बोलोगे यहाँ तो है ही नहीं, लेकिन अभी मैं जब इसका बाइफर्केशन दिखाऊंगा तब आपको रियलिटी पता चलेगी। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस ने भी यहाँ पे करीबन पॉइंट जीरो वन है, यानी इनकी भी ना के बराबर की होल्डिंग है। F I S three point one seven, यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि three point one seven percentage के आसपास की होल्डिंग्स है, रिटेलर्स की बाद में आपको देखने को मिल रही है। अब एक एक करके मैं बाइफर्केशन दिखाता हूँ। म्यूचुअल फंड्स अगर आप देखो तो एक टाइम पे, यानी कि पिछले क्वार्टर में, मार्च क्वार्टर में जीरो कर दिया था, यानी कि पूरा माल बेच दिया था ट्राइडेंट से, क्योंकि अगर आप देखोगे उस टाइम पे जो ट्राइडेंट का सिनेरियो था बहुत ख़राब था, और अगर आप देखो तो उनके जो बिजनेस था वो भी काफ़ी हद तक डाउनफॉल दिखा रहा था, जिस वजह से अगर आप देखो तो पहले 0.01 के आसपास की होल्डिंग्स चल रही थी, फिर 0.02 की, यानी डबल हुई, फिर उसके बाद ख़त्म। तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड्स ने इस बारी भयंकर बाइंग कर ली है। जून क्वार्टर का जो आपको एग्जैक्ट डेटा है वो दिखा रहा हूँ मैं, 0.04% के आसपास म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग्स देखने को मिल रही है। ये एक बहुत ही पॉजिटिव माहौल क्रिएट करता है ट्राइडेंट के लिए। अब बात कर लेते हैं डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की। ज़ीरो थी, यानी कि जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस हैं उनको ट्राइडेंट बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नज़र नहीं आता था, और ये ज़ीरो ही रही आपको, लेकिन इस बारी 0.01 आपको देखने को मिल रही है, यानी कि डी I Is ने भी बाइंग कर ली है ट्राइडेंट के अंदर।
अब मैं आपको लेके चलता हूँ एफ I I's के डेटा पर, यहाँ पे आपको एग्जैक्ट सिनेरियो पता चलेगा। एफ I I's जो कि कॉन्टीन्यूसली इंडियन मार्केट से अपना माल जो है वो बेचते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे आप देखोगे 1.68% मार्च में था, फिर कम किया 1.60, फिर धीरे धीरे करके ये कॉन्टीन्यूसली इंक्रीज होती हुई नज़र आ रही है, यानी कि 2.14 हुआ, फिर 2.48 हुआ, फिर 3.13 और इस क्वार्टर में तो 3.17 यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यानी कि डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत हद तक इम्प्रूव होते हुए नज़र आ रहा है। अब मैंने जिस अकॉर्डिंग ट्राइडेंट का आपका सिनेरियो बताया है, इससे तो सीधा-सीधा यही लगता है कि आखिर ट्राइडेंट में जो फाइनेंशियल्स हैं वो तो इम्प्रूव हो ही रहे हैं, साथ के साथ जो यहाँ पे मार्केट लीडर्स हैं वो फिर से ट्राइडेंट को कंसीडर करना स्टार्ट कर चुके हैं। और जिस अकॉर्डिंग ये जो प्राइस पॉइंट है ट्राइडेंट का, बहुत ही अट्रैक्टिव वैल्यूएशन नज़र आता है to get the entry into this particular stock. अब मैं आपको एक अपडेट और बता देता हूँ जो कि अभी इस टाइम पे सबसे बड़ी मुसीबत ट्राइडेंट के लिए बनी हुई है। आप यहाँ पर देख पाओगे जिस अकॉर्डिंग इनके सीईओ पर रेम्यूनरेशन के लिए जो चीज़ें हुई हैं वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव माहौल क्रिएट कर रही हैं। यानी कि जो ट्राइडेंट है वो हमेशा से ही अपने सिंप्लिसिटी और ट्रांसपेरेंसी के लिए जाना जाता था, यानी कि कंपनी में कोई भी गड़बड़ नहीं होती थी, कोई भी गड़बड़ होती थी तो बहुत ही जल्दी डिटेक्ट हो जाती थी और उस वजह से उस चीज़ पर भी काम बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाता था। लेकिन इस बारी क्या हो रहा है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का जो 95% रेम्यूनरेशन है वो इनके एमडी और सीईओ को यानी कि मिस्टर राजेंद्र गुप्ता को दिया जा रहा है। इस वजह से ही जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो आने स्टार्ट हो गए हैं, इस वजह से ही बहुत सारी चीज़ों पर इम्पैक्ट पड़ना स्टार्ट हो गया है और ये एक नेगेटिव माहौल क्रिएट कर रहा है। हालांकि ये बहुत जल्दी रिजॉल्व हो जाएगा इश्यू जो भी है, तो इसका शॉर्ट टर्म में इंपैक्ट जो पड़ना था वो पड़ चुका है, लॉन्ग टर्म में कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। मैंने आपको पूरा शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बता दिया है। हो सकता है मंडे को आपको ट्राइडेंट एक अच्छा खासा मूवमेंट दिखाए अगर मार्केट सपोर्ट करता है तो। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको ट्राइडेंट के बारे में बता दी है। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।